हेलो बच्चों welcome to our channel S R S learning और ये आपकी इंग्लिश की th क्लास की बच्चों Worksheet है। Worksheet का जो नंबर है वो है थर्टी टू और जो हमारी डेट है वो है एक फरवरी 2021 हमारा जो है नया मंथ शुरू हो गया है। तो बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपनी क्लास टीचर का नाम लिखना है। और बच्चों Worksheet शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में हमारा जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा लीजिएगा। तो आज जो हम Worksheet में पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे प्रीपोजिशंस। तो प्रीपोजिशंस मीन्स प्लेसिंग बिफोर के किसी चीज़ से पहले। Preposition are usually placed before a noun और अ प्रोनाउन। जो प्रीपोजिशन होती है हम अधिकतर उसको क्या है, कोई नाउन या प्रोनाउन के आगे क्या है वो हमेशा वो जो है हमेशा नहीं, यूजुअली जो है प्लेस्ड होती लगती है। Let us start by learning preposition of place. हम आज जो है प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस देखेंगे, कहाँ कहाँ जो है हमारी प्रीपोजिशन जो है लगती है। अब ये जो फर्स्ट है इसमें है कि look at the pictures before before below showing the preposition of place. अब हमें ये जो प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस बता रही है कि जो हमारा जो प्रीपोजिशन है वो कहाँ कहाँ लगती है। जैसे ऑन, ऑन कहाँ लगता है, कोई किसी के ऊपर। जैसे ये जो है, ये जो बर्ड है ये क्या है, किसी बॉक्स के ऊपर बैठी है, तो हम यहाँ क्या लगाएंगे, ऑन। इन मतलब ये बॉक्स के अंदर है। ओवर मतलब ओवर क्या है, इसके ऊपर के लिए लगता है कि ये इस, इस बॉक्स के ऊपर है। अंडर ये इस बॉक्स के नीचे है। फार मतलब ये इससे कितना दूर है उसके लिए फार लगता है। नियर के ये इसके बिल्कुल पास है। अप इसके ऊपर और डाउन जो पेड़ है ये डाली है इसके नीचे, ठीक है। और हम अबव क्या लगाते हैं, ये जो, ये जो, ये जो पत्तियां हैं, ये जो पेड़ है, ये पेड़ों के ऊपर क्या है, ये बर्ड, तो इसके लिए अबव लगाएंगे। बिलो क्या है, ये पेड़ के नीचे क्या है, ये कैट है, इसके लिए लगाएंगे। नेक्स्ट टू इसके बिल्कुल बराबर में, मतलब उसके अगला कौन है उसके लिए लगता है। इन फ्रंट ऑफ मतलब क्या है कि जो बॉक्स है उसके सामने क्या है, ये जो आउल है, आउल जैसा है, ये उसके सामने है, ठीक है। और बिहाइंड मतलब ये बॉक्स के पीछे, पीछे के लिए क्या आएगा, behind. In between, in between मतलब कि ये जो दो बॉक्स हैं इसके बीच में कौन है, इसके लिए लगता है इन बिटवीन। और अमंग मतलब इतने सारों में से कोई एक। अब क्या है, ये इतने सारे जो ये जो दे रखा है, चित्र दे रखा है किसी का, ये पिग है शायद, उसके बीच में क्या है एक ये ब्लैक, ठीक है। तो इन, इन सब के जो एक आता है अमंग के लिए। इनटू मतलब क्या है, ये इनटू मतलब उसके अंदर, ये वाटर के क्या है अंदर घुस रहा है इनटू, ठीक है। तो हमारा क्या है इसमें इनटू आएगा। अब क्या है हमारा बी क्या है कि look now look at the pictures below and fill in the blanks with the correct preposition, preposition, ठीक है। अब हमें पिक्चर्स को देखना है और अपनी करेक्ट प्रीपोजिशन हमें लगाना है यहाँ पे। अब ये क्या है, अब there is a doll dash the sofa. ये जो डोल है ये कहाँ क्या किस पे है, तो क्या आएगा इस पे, ऑन the sofa. कि there is a doll on the sofa के जो, जो डोल है ये किस पे है, सोफा पे बैठी है। दूसरा क्या है, the dog is dash the table. ये टेबल पे क्या है, जो डॉग है वो टेबल के नीचे है, तो क्या आएगा इसके लिए, अंडर। तो हम दूसरे में क्या लगा देंगे, अंडर।
ठीक है तो क्या आएगा कि the dog is under the table. Third है the lamp is dash the sofa. जो ये लैम्प है, ठीक है, ये वाला लैम्प है, क्या है ये? ये सोफे क्या है? पीछे। तो हम पीछे के क्या लगाते हैं? बिहाइंड। तो तीसरे में क्या आएगा? बिहाइंड। ठीक है, बिहाइंड कि the lamp is behind the sofa. Fourth है there is a vase dash the bowl. हमारा जो वास है वो बोल के क्या है? इन फ्रंट है, मतलब सामने है। तो यहाँ पे क्या लगाएंगे हम? फोर्थ में क्या आएगा? In front of, in front of. और हमारा फिफ्थ है उसमें क्या लगाएंगे? The umbrella is dash the cushion. जो अम्ब्रेला है वो कुशन पर के है। अम्ब्रेला is हमारा फिफ्थ में आएगा, हमारा फिफ्थ में आएगा बिटवीन। क्यों? क्योंकि क्या है, the umbrella is between the cushions, मतलब दो कुशंस के बीच में है, तो उसके लिए क्या लगता है? बिटवीन। ठीक है, तो ये हमारा पूरा हो गया। ठीक है, फर्स्ट में हमारा क्या आया था? ऑन। ठीक है, आप ऑन। सेकंड में हमारा आया अंडर, थर्ड में हमारा आएगा बिहाइंड, फोर्थ में आएगा हमारा इन फ्रंट ऑफ और फिफ्थ में आएगा हमारा बिटवीन। तो इसको आप प्लीज़ कर लेना। ठीक है, अब हम दूसरी पिक्चर्स पे, ये वाली पे चलते हैं। इसमें क्या क्या आएगा? ठीक है, the framed picture is, ये जो फ्रेम पिक्चर है इसका हम बता रहे हैं। ठीक है, तो पहला ये है कि the frame picture is above the sofa, कि ये सोफे के ऊपर है। ठीक है, इसमें क्या लगेगा? अबव। दूसरा है the ball is dash arm chair, ये जो आर्म चेयर है इसके ऊपर है। The ball is on the arm chair. ठीक है, तीसरा है हमारा there is a window dash the sofa, ये सोफा है उसके क्या है? पीछे, तो क्या लगेगा थर्ड में हमारा? बिहाइंड। फोर्थ है हमारा there is a lamp dash the sofa and the arm chair, जो हमारा जो लैम्प है वो आर्म चेयर और सोफा के बीच में है, तो इसमें आएगा फोर्थ में आएगा बिटवीन। और हमारा फिफ्थ है the robot is dash the bed, के जो रोबोट है वो बैट पर क्या है? ओ, बैठा है, तो लगेगा ऑन। ठीक है, तो हमारा ये पूरा हो गया। एक बार दोबारा से बता देती हूँ। फर्स्ट पे आएगा अबव, सेकंड में आएगा ऑन, थर्ड में आएगा बिहाइंड, फोर्थ में आएगा बिटवीन और फिफ्थ में आएगा ऑन। ठीक है, तो ये हमारी जो है Worksheet है कंप्लीट हो गई है। अब मिलेंगे बच्चों आगे की Worksheet के साथ। ऐसे ही हमारा चैनल देखते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। हमेशा खुश रहिए, कोविड नाइन्टीन से बच के रहिए।